में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मैच शुरू होने वाला है, जिसकी मैं आज आपको 10 dream11 की विनिंग टीम्स फिर से एक बार दे रहा हूँ। तो जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिल जाता है और आप my team पर जाके भी क्रिएट टीम कर सकते हैं। और इनफैक्ट यहाँ पे जाके the multiple team बनाना थोड़ा आसान होता है। और देख सकते हैं मैं 10 टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं my team पर क्लिक करके एक एक करके सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ, किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बनाना है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, एक बार फिर से वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके पहली टीम आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो देख सकते हैं जो इंग्लिश ने पिछले मैच में शतक बनाया, शानदार शतक था दोस्तों, तो इसीलिए इनको तो लेना जरूरी है। उसके बाद ईशान किशन ने भी अच्छी पारी खेली थी, तो इनको भी इस टीम में रखूंगा। उसके बाद स्टीव स्मिथ ने भी अच्छा परफॉर्म किया था, सूर्य कुमार ने अच्छा किया था, गायकवाड़ का परफॉर्मेंस और जायसवाल का ठीक ठाक था। गायकवाड़ का तो जीरो पे ही गए थे मेरे ख्याल से, तो इसीलिए यहाँ पर फिर भी मैं इनको ज़रूर रखूंगा दोस्तों, क्योंकि गायकवाड़ हमें पता है अच्छे प्लेयर है और जायसवाल ने भी अच्छी स्टार्ट की थी, लेकिन परफॉर्मेंस खास नहीं था, फिर भी मैं उनको ज़रूर लूँगा। स्टोइनिस का भी परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं था, अक्षर पटेल का भी नहीं, और एम शॉट का ठीक ठाक था, फिर भी मैं इन तीनों को साथ में ज़रूर ले लूँगा। और प्रसिद्ध कृष्णा और सांगा को मैं इस टीम में लूँगा एज अ गेंदबाज। तो कुल मिला के अच्छी टीम है दोस्तों, ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों सोच समझ के यूज़ कीजिएगा ताकि आपको ज़्यादा फायदा हो सके। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो यहाँ पर सूर्य कुमार को कैप्टन और स्टीव स्मिथ को वाइस कैप्टन बनाऊंगा दोस्तों। दोनों बेस्ट है, अपने अपनी टीम के लिए काफ़ी बढ़िया खेलते हैं और पिछले मैच में खेला भी है, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। यहाँ पर उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, स्मिथ को कैप्टन और सूर्य कुमार को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम हमें देखनी है। दूसरी टीम की अगर बात करें तो मैं यहाँ पर मैथ्यू वेड को भी इस टीम में ले लूँगा, जो इंग्लिश और ईशान किशन, इस तरह से तीनों कीपर्स को इस टीम में ले लूँगा। अगर तीनों अगर अच्छा खेलते हैं तो ये टीम आपको काफ़ी फायदा करा के दे सकती है। उसके बाद स्टीव स्मिथ, सूर्य कुमार यादव, ऋतुराज गायकवाड़, यशस्वी जायसवाल, तिलक वर्मा, तिलक वर्मा, मतलब भी अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, और ज़रूर आप इनके भी साथ जाएंगे तो आपको फ़ायदा ही होगा। उसके बाद स्टोइनिस और एम शॉट दोनों को ही रखूँगा मैं, इसके अलावा किसी और ऑलराउंडर को मैं नहीं लूँगा। अक्षर पटेल को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है, लेकिन दो अच्छे ऑलराउंडर हैं मेरे पास। प्रसिद्ध कृष्णा को भी मैं इस टीम में ज़रूर रखूँगा। विकेट्स मिलते हैं दोस्तों, हालांकि पिछला मैच इनका भी इतना कुछ खास नहीं गया था, लेकिन फिर भी हम इनको जरूर रखेंगे। इंग्लिश को मैंने इस टीम का कैप्टन बना है और ईशान किशन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। इंग्लिश ने लास्ट मैच में शतक बनाया था, तो इसलिए कहीं ना कहीं एक आध जगह पे कम से कम कैप्टन बनाना ज़रूरी है दोस्तों। साथ साथ अगर ज़्यादा भी बनाना चाहे तो बना सकते हैं। मैं ईशान किशन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, इनको भी कहीं ना कहीं कैप्टन बना सकते हैं।
लेकिन इसी, इस टीम में इसी तरह से रखेंगे तो बेटर रहेगा। लेकिन कुछ और टीमें अगर आप देखते हैं तो वहाँ पे आप उनको मतलब ईशान किशन को कैप्टन बना सकते हैं। ऑफकोर्स दोस्तों ये टीम मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। स्मॉल लीग के लिए मुझे नहीं लगता इतनी अच्छी टीम है, फिर भी अगर आपको लगता है तो आप ज़रूर यूज कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। तीसरी टीम हमें देख लेनी है। तीसरी टीम की बात करें तो यहाँ पर फिर से जो इंग्लिश और ईशान किशन दोनों को ही साथ में रखूंगा मैं, बाकी किसी और को नहीं लूंगा। स्टीव स्मिथ, सूर्यकुमार यादव, रिंकू सिंह ने लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, आखिरी में जिताया था भारत को, उनको रखूंगा और आखिर में जायसवाल को रखूंगा और ऋतुराज गायकवाड़ को मैं इस टीम से ड्रॉप करूंगा। उसके बाद मेरे पास स्टोइनिस और शॉर्ट दोनों ही ऑलराउंडर फिर से रहेंगे देखेंगे तो। और यहाँ पर जे बेरेंडर्फ, मुकेश कुमार, बिश्नोई, इस तरह से गेंदबाज है। बहुत ही ज़बरदस्त टीम बन रही है दोस्तों, तो अच्छी खासी टीम है। उसे भी आप चाहे तो ग्रैंड लीग या बड़ी लीग या स्मॉल लीग किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों टीम तो अच्छी है, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो भी मैं जायसवाल को कैप्टन, एम शॉट को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। जायसवाल हमें पता है ओपनिंग के लिए अच्छे आते हैं और अच्छे परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इसलिए कैप्टन बना रहा हूँ। एम शॉट ऑलराउंडर है तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, शॉर्ट को कैप्टन और जायसवाल को वाइस कैप्टन, लेकिन मुझे लगता है इस टीम में इसी तरह से रखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आप दस से ज़्यादा टीमें बनाते हैं तो वहाँ उल्टा भी कर सकते हैं इस टीम को। ऑफकोर्स मैंने आपको बता दिया है, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी टीमों के लिए अच्छी है, अगर आप चाहे तो यूज कर सकते हैं। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं और चौथी टीम हमें देख लेनी है। चौथी टीम की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं सिर्फ और सिर्फ ईशान किशन के साथ जा रहा हूँ, थोड़ा रिस्क लेने जा रहा हूँ, इंग्लिश को ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि हर मैच वो बंदा अच्छा खेलेगा ज़रूरी नहीं है दोस्तों, तो इससे हमारे एक ऑप्शन आगे बढ़ेगा। स्टीव स्मिथ है मेरे पास, सूर्य कुमार यादव, ऋतुराज गायकवाड़ और टीम डेविड को यहाँ पर ले लूँगा। हो सकता है टीम डेविड अच्छा परफॉर्मेंस करे, इनकी ज़रूरत पड़े इनको और अच्छा परफॉर्म करे, तो यहाँ पर इनको भी कहीं ना कहीं कुछ टीमों में लेना ज़रूरी है। उसके बाद अक्षर पटेल, एम शॉट और हैडे हार्डे, इस तरह से तीन ऑलराउंडर भी मैं फिर से रखूँगा, लेकिन स्टोइनिस को परफॉर्मेंस पिछले कुछ दिनों से अच्छा नहीं रहा है तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। सी नोबॉट, बेरेंडर्फ और प्रसिद्ध कृष्णा, इस तरह से तीन गेंदबाजों को भी मैं इस टीम में रखूंगा। तो इस तरह से अगर आप चाहे तो एक हाथ गेंदबाज कम करके स्टोइनिस को भी लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन लगता है मुझे लगता है ऐसा ही रखना ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। स्टीव स्मिथ को इस टीम का कैप्टन, वाइस कैप्टन की बात करें तो ऋतुराज गायकवाड़ को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप दोनों के साथ जा सकते हैं, as a captain vice captain choose कर सकते हैं। वैसे टीम अच्छी है, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा, फिर भी आप सोच समझ के यूज़ करेंगे तो बेटर रहेगा। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं और पांचवी टीम हमें किस तरह से बनाई है वो भी हमें देख लेनी है।
पांचवी टीम की बात करूँ तो जो इंग्लिश अकेले को ले रहा हूँ दोस्तों, हर एक वो ऑप्शन मैं आपको देना जा रहा हूँ, देने जा रहा हूँ जिससे आप आ, को अब आप ग्रैंड लीग जीत सके या फिर आपको अच्छी खासी अर्निंग कम से कम ज़रूर हो। तो इसीलिए मैंने पहले शुरुआत में दो कीपर लिए, उसके बाद तीन कीपर लिए, उसके बाद मैंने किशन को अकेले को लिया और अब इंग्लिश को अकेले को ले रहा हूँ। इसके बाद स्टीव स्मिथ है, सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, गायकवाड़, जायसवाल, तिलक वर्मा। तो इस तरह से छः बल्लेबाज मैं इस टीम में ले रहा हूँ ताकि अगर ये सभी अच्छा परफॉर्मेंस करे तो आपको ग्रैंड लीग जीतने में आसानी हो सके। इसके बाद ऑफकोर्स मेरे पास स्टोइनिस और एम शॉट दोनों ही रहेंगे एज अ ऑलराउंडर, और अर्शदीप सिंह और एन इल्स दो ही गेंदबाज यहाँ पर मैं रखूँगा ताकि आपको अगर ये दोनों ज़्यादा अच्छा करे तो फ़ायदा से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। ऑफकोर्स जायसवाल को इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा। मुझे लगता है अभी तक मैंने कहीं पे जायसवाल को कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाया, तो इसीलिए इनको कैप्टन बनाऊंगा, स्टोइनिस को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। ऐसा नहीं कि मैं हर हर टीम में स्टोइनिस को अंडर एस्टिमेट करूंगा दोस्तों। कुछ टीमों में मैं उनको मतलब यहाँ पर मैंने वाइस कैप्टन भी बना लिया है, तो अगर अच्छा करते हैं तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। ऑफकोर्स टीम अच्छी है, ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए ज़रूर यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। फिर भी अगर आपको लगता है यूज़ कर सकते हैं तो आप पर छोड़ता हूँ मैं, मुझे लगता है ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा, क्योंकि ग्रैंड लीग में थोड़ा रिस्क लिया तो चलता है दोस्तों, जीतने के चांसेस भी बढ़ते हैं, लेकिन स्मॉल लीग में ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते। चले दोस्तों इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं। छठी टीम हमें देख लेनी है। छठी टीम की बात करूँ तो फिर से जो इंग्लिश के साथ ही जाऊंगा मैं एज अ कीपर, बाकी किसी और को नहीं लूंगा। उसके बाद सूर्य कुमार यादव और जायसवाल दो ही बल्लेबाज यहाँ पर रखूंगा। उसके बाद मेरे पास स्टोइनिस, अक्षर पटेल और एम शॉट तीनों ऑलराउंडर रहने वाले हैं। और सबसे ज़्यादा गेंदबाजी में यहाँ पर मैं सीन अबॉट, बेरनडर्फ, प्रसिद्ध कृष्णा, अर्शदीप सिंह, बिश्नोई, पांच गेंदबाजों को मैं इस टीम में लूँगा। क्योंकि दोस्तों अभी तक अगर आपने देखा होगा तो मैंने ज़्यादा जोर दिया था बल्लेबाजी पर या फिर आ, मैंने ज़्यादा कीपर लिए थे या ऑलराउंडर ज़्यादा ले रहा था, लेकिन इस टीम में मैं ज़्यादा से ज़्यादा गेंदबाज ले रहा हूँ। यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा गेंदबाज इसीलिए ले रहा हूँ दोस्तों क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि मैंने अभी तक जो बैटिंग और ऑलराउंडर ज़्यादा लिए वहाँ पर अगर वो अच्छा करते तो वहाँ पे फ़ायदा होगा, और हो सकता है आज ज़्यादा गेंदबाजी अच्छा हो, तो इसीलिए यहाँ पर ये टीम आपको ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकती है। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने ज़्यादा गेंदबाज लिए। अगर बात करें एम शॉट को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ तो सूर्य कुमार को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। हाँ, क्योंकि दोस्तों दोनों ज़बरदस्त हो सकते हैं। एम शॉट पर ज़्यादा लोग भरोसा नहीं करेंगे तो सूर्य कुमार पर ज़्यादा भरोसा करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर उल्टा करना चाहूँगा, शॉट को कैप्टन और सूर्य कुमार को वाइस कैप्टन बनाने जाऊँगा, क्योंकि हो सकता है ये अच्छा करे तो ये ज़्यादा फ़ायदा हमें देगा और आपकी रैंक भी ज़्यादा बड़ी अच्छी आ सकती है, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। ऑफकोर्स ये टीम भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करनी है तो आप पर छोड़ता हूँ, मुझे लग कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं। सातवीं टीम हमें देख लेनी है।
सातवीं टीम की बात करूँ तो यहाँ पर मैंने मैथ्यू वेड और ईशान किशन को ले लिया है। यहाँ पर इंग्लिश को ड्रॉप कर रहा हूँ, लेकिन थोड़ा रिस्क है, आप चाहे तो उनको रिटर्न भी ले सकते हैं और किसी और को ड्रॉप करना पड़ेगा। वो स्टीव स्मिथ, सूर्य कुमार यादव, ऋतुराज गायकवाड़, तिलक वर्मा, इस तरह से चार बल्लेबाज मेरे पास रहने वाले हैं जो कि बेस्ट है। उसके बाद स्टोइनिस, एम शॉट और हार्डे, इस तरह से तीन ऑलराउंडर लूँगा, तीनों ऑस्ट्रेलिया के लूँगा। प्रसिद्ध कृष्णा और मुकेश कुमार दो गेंदबाज लूँगा, दोनों भारत की तरफ से लूँगा। तो ऐसी भी टीम करना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तिलक वर्मा को कैप्टन और एम शॉट को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। हो सकता है ये दोनों आज अच्छा परफॉर्मेंस करें, तो इसलिए इन दोनों पर भी एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन कहीं ना कहीं दाव लगा सकते हैं। थोड़ा रिस्क है लेकिन फ़ायदा भी साबित हो सकता है। चलिए दोस्तों, काफ़ी अच्छी टीम है, लेकिन ये भी टीम मैं आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। फिर भी आप यूज़ करना चाहे तो आप पर छोड़ता हूँ। चलिए दोस्तों, इस टीम के को देख लिया है तो अभी आठवीं टीम पर चलते हैं। आठवीं टीम में और भी अलग करने जा रहा हूँ दोस्तों, सिर्फ इंग्लिश और मैथ्यू वेड दो ही कीपर लूंगा और ईशान किशन को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। थोड़ा रिस्क है फिर से, लेकिन फायदेमंद साबित हो सकता है। स्टीव स्मिथ, सूर्यकुमार यादव, रिंकू सिंह, जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़, इस तरह से पांच बल्लेबाज फिर से यहाँ पर मैं लेने जा रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा फायदा हो सके। अगर बल्लेबाजी अच्छी चलती है तो अक्षर पटेल और एम शाट को फिर से यहाँ पर ले रहा हूँ। यहाँ पर फिर से टॉय स्टोइनिस को भी मैंने ड्रॉप कर दिया है। तो अगर ये दोनों अच्छा करते हैं तो यहाँ पर इस टीम को भी आपको फ़ायदा होगा। इसके बाद सीन एबॉट और अर्शदीप सिंह, इस तरह से दो ही गेंदबाज मेरे पास रहने वाले, लेकिन दोनों बेस्ट गेंदबाज हो सकते हैं, क्योंकि तो अभी तक मतलब हाँ, हर्षदीप का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा है, लेकिन दोनों अच्छा परफॉर्मेंस अगर कर जाते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। सबसे अलग यहाँ पर मैं रिंकू सिंह को कैप्टन और मैथ्यू वेड को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। हो सकता है आज ये दोनों ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करें, तो इसीलिए कहीं ना कहीं इन दोनों के साथ भी आप जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, इन दोनों को चूज़ कर सकते हैं। थोड़ा ज़्यादा रिस्की है क्योंकि रिंकू सिंह काफ़ी लेट आते हैं, मैथ्यू वेड भी काफ़ी लेट आते हैं, लेकिन हो सकता है आज इनको ज़्यादा गेंदें खेलने को मिले और वो उसका फ़ायदा उठा ले, तो इसीलिए यहाँ पर इन दोनों के साथ भी जाना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। लेकिन काफ़ी ज़्यादा रिस्क है दोस्तों, ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए ही यूज़ करना है इस टीम को भी, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, क्योंकि आ, मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन काफ़ी अलग और हटके बनाया, तो इसीलिए थोड़ा रिस्क ज़्यादा है। यहाँ पर इस टीम को भी क्लोज करते हैं। नौवीं टीम हमें देख लेनी है। नौवीं टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, मैथ्यू वेड को अकेले को अभी तक मैंने कहीं पे भी लिया नहीं था, तो ये भी एक ऑप्शन मैं ज़रूर चूज़ कर लूँगा। आप चाहे तो चेंज करना चाहे तो चेंज भी कर सकते हैं। स्टीव स्मिथ है, सूर्य कुमार, रिंकू सिंह, डेविड, टीम डेविड और तिलक वर्मा, इस तरह से अलग पांच गेंद बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में रखा है, क्योंकि मैं यहाँ पर ईशान किशन को भी ड्रॉप कर रहा हूँ और इसके साथ साथ यहाँ पर काफ़ी अलग टीम मैं डिसाइड कर रहा हूँ, क्योंकि दो देख सकते हैं ऑलराउंडर भी मेरे पास स्टोइनिस, अक्षर पटेल, एम शॉट और हार्डे, तीनों चारों के चारों ऑलराउंडर मेरे पास रहने वाले हैं, जिससे आपको और भी ज़्यादा फायदा हो सकता है। और बिश्नोई अकेले गेंदबाज मेरे पास रहने वाले हैं। तो इसके बाद स्टोइनिस को कैप्टन, बिश्नोई को वाइस कैप्टन बनाऊंगा।
दोनों का परफॉर्मेंस पहला मैच में इतना कुछ खास इतना कुछ खास नहीं रहा था, तो इसलिए यहाँ पर आप इन पर अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते हैं तो थोड़ा रिस्क है, लेकिन फ़ायदा भी हो सकता है अगर ये दोनों आज अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो। उल्टा आपको ग्रैंड लीग जीतने में आसानी हो जाती है क्यों अगर ये अच्छा करते तो, क्योंकि काफ़ी कम लोग रहेंगे, मेरे ख्याल से एक परसेंट से भी कम लोग रहेंगे इन दोनों पर भरोसा करने वाले। ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए इस टीम को भी सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। फिर भी अगर आपको लगता है तो आप यूज कर सकते हैं। फिलहाल इस टीम को भी क्लोज करते हैं और दसवीं और आखिरी टीम हमें देख लेनी है किस तरह से बनी है। दसवीं और आखिरी टीम में फिर से इंग्लिश और ईशान किशन दोनों को ले लूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर स्टीव स्मिथ, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा और यहाँ पर तीनों अच्छे बैट्समैन को ले लूँगा। उसके बाद अक्षर पटेल और हार्डे दो ही ऑलराउंडर रखूँगा और सीन एबॉट, मुकेश कुमार, अर्शदीप सिंह और एन इल्स, इस तरह से चार गेंदबाजों को इस टीम में लूँगा। तो मुझे लगता है काफ़ी ज़बरदस्त टीम है, काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है आपके पास। तिलक वर्मा को कैप्टन और अक्षर पटेल को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। आप चाहे तो किसी और को भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है इन दोनों पर भरोसा करना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि मुझे लगता है आज के मैच में इनका परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार होने वाला है। फिर भी अगर आपको लगता है तो आप ज़रूर कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हैं, टीम में भी कुछ चेंजेस करना चाहे तो कर सकते हैं। ऑफकोर्स ये टीम मुझे ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। तो एक बात और ज़रूर कहना कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप मेरे हर टीम में एक या एक एक या दो चेंज करके ही टीम लगाइएगा, क्योंकि हर एक बंदा अगर सेम टीम लगाता है तो सबको तो आप सब तो ग्रैंड लीग नहीं जीत सकते, जीतने वाला कोई एक ही रहेगा। तो आप कुछ ना कुछ चेंजेस कीजिए अपने अपने दिमाग से, और तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होने के चांसेस है। तो I hope आपको सब मेरी सब दस टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। थोड़ा भी पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ फिर से कर बता दूं कि टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया उसकी जगह पे किसको ले गया है, या फिर और कुछ टीमों के स्क्रीनशॉट शेयर करने की भी कोशिश करूंगा, जिससे आपको और भी फायदा हो सकता है। तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।